नमस्कार, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा एक बाजू का डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जो फ्लेयर वाला है और बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगेगा और बनाना भी आसान है। तो चलिए हम देखते हैं इसको कैसे बनाना है। इसके ये एक डेमो पीस है तो इसके लिए मैंने जो आपकी बाजू की मोहरी है, जितनी भी आपकी मोहरी है उसका मार्जिन भी ऐड कीजिए। जैसे मैंने साढ़े पाँच इंच मोहरी है तो मैंने सात इंच का इसका पूरा बॉटम लिया है, मोहरी ली है। और यहाँ पर नौ इंच का लंबा और जो मोहरी है उससे डबल हमने डबल फोल्ड किया हुआ है ये कपड़ा। तो डबल में हमने एक कपड़े का पीस लिया है जिसकी हमारी फ्रिल बनेगी। तो इसकी लंबाई जो है नौ इंच है, जो हमारी बनने के बाद पाँच इंच रह जाएगी। सबसे पहले जो है वो सबसे नीचे हमने यहाँ पर एक फोल्ड कर लेना है। ये जो फ्रिल वाला कपड़ा है वो हमने जो मोहरी है बाजू की, जितनी टोटल मोहरी है उसमें डबल करके लेना है, ठीक है। तो इसको हमने सीधी साइड पे यहाँ पर हम निशान लगाएंगे। जो हमारा बॉर्डर हमने फोल्ड किया है उसके ऊपर हमने एक इंच के दूरी पर निशान लगाया है। इस निशान को हम बिल्कुल स्केल की सहायता से सीधा कर लेंगे और इसके ऊपर हमने एक और निशान लगाया है, वो भी एक इंच के गैप पर है। अब दो लाइन हमारी यहाँ पर बन जाएंगी। इन दोनों लाइंस के ऊपर हमने डेढ़ इंच के मार्जिन पे एक और निशान लगाया है। तो ये हमने दो दो लाइंस लगाई हैं और बीच में सेंटर का जो चौड़ा सा है वो हमारा डेढ़ इंच का गैप है। तो जो भी लाइंस हमने लगाई हैं इनको हमने पिनटेक्स बनाने हैं। तो इस तरीके से हमने इन पे सिलाई लगा देनी है फोल्ड करके। ये सिलाई हमने कंप्लीट कर लेनी है और इसके बाद हमने पिनटेक्स बनाने के बाद हमने इसको प्रेस के साथ अच्छे से सेट कर लेना है। पिनटेक्स का जो फेस है वो एक ही साइड को करना है। जैसे अगर नीचे को फोल्ड कर रहे हो तो नीचे का ही सबका करना है और ऊपर की साइड कर रहे हो तो ऊपर की साइड पे सबको करना है। मैंने यहाँ नीचे की साइड को लगाया है और यहाँ पर मैं एक पिनटेक्स के सेंटर में एक लेस लगा रही हूँ जिसको मैंने पिनटेक्स के साथ अंदर दबा दिया है। ये लेस ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना भी लगाओ तब भी ये डिज़ाइन जो है वो बहुत ही प्यारा लगेगा। यहाँ पर हमने यहाँ पर प्लीट डालनी है। तो इस तरीके से हम एक साइड को प्लीट्स डाल लेंगे। अब हमारी यहाँ पर प्लीट्स जो हैं वो कंप्लीट हो गई हैं। अब जहाँ पे मैंने स्टिच लगाया है कंप्लीट प्लीट वाला, वहाँ पे उसके ऊपर मैंने यहाँ पर लेस लगा ली है। अब लेस को भी यहाँ स्टिच कर लेते हैं।
और लेस स्टिच करने के बाद हमने बाजू लेनी है और बाजू को हम नीचे रखेंगे और जो फ्रिल है उसको ऊपर रखेंगे और इसको एक स्टिच लगा देंगे। तो स्टिच लगा ली है हमने और स्टिच लगाने के बाद हम इसको जब खोलेंगे तो जो लेस है वो इस तरीके से आ जाएगी। अब हमने इनको अलग दोनों साइड को करना है और ऊपर से एक टॉप स्टिच लगा लेनी है जिससे ये फ्रिल जो है वो अच्छे से बैठ जाए। यहाँ पे टॉप स्टिच लगा ली है। अब यहाँ पे प्लीटों को हम अच्छे से सेट करेंगे और एक प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद इनका लुक जो है वो बहुत ही प्यारा बनकर आएगा। ये देखिए, बहुत सुंदर लग रहा है। अब इसको डबल फोल्ड करना है और यहाँ पर एक फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद बाजू हमारी कुछ इस तरीके से दिखेगी। ये frill bali baju बनकर तैयार है। Thank you for watching.